एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel MSA study talks पर। तो झारखंड हाई कोर्ट में कल सुनवाई को लेकर क्या कुछ हुआ है पूरी डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे। साथ ही बताएंगे कि झारखंड जो नई नियुक्ति नियमावली बनी है उसके बाद मामला झारखंड हाई कोर्ट में चल रहा है सुनवाई, और रमेश हांसदा बनाम झारखंड सरकार का जो केस फाइल है उसका क्या कुछ हुआ है डिटेल्स में बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, यही रिक्वेस्ट रहेगा। और जो चैनल पर नए हैं या चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि झारखंड से जुड़े तमाम आपको, आपको अपडेट ऐसे ही मिलते रहे। तो चलिए एक एक करके डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे। उससे पहले छोटा सा आप लोगों को फिर जानकारी दे दें कि कौन सी याचिका दायर की गई है और उसमें क्या क्या चीज़ है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि दायर याचिका में संशोधित नियमावली को चुनौती दी गई है, यानी जो JSSC के नए नियुक्ति प्रक्रिया के लिए जो संशोधित नियमावली बनाया गया है उसी को चुनौती दी गई है। याचिका में कहा गया है कि नए नियमावली में राज्य के संस्थानों से ही दसवीं और प्लस टू की परीक्षा पास करने को अनिवार्य किया गया है, जो संविधान की मूल भावना और समानता के अधिकार का उल्लंघन है। वैसे उम्मीदवार जो राज्य के निवासी हैं, राज्य के निवासी होते हुए भी राज्य के बाहर पढ़ाई किए हो, उन्हें नियुक्ति प्रक्रिया या नियुक्ति प्रक्रिया परीक्षा से नहीं रोका जा सकता है। नए नियमावली में संशोधन कर क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा की श्रेणी से हिंदी और अंग्रेजी को बाहर कर दिया गया है। इन्हीं दो तीन चार पॉइंट को लेकर ही ये याचिका दायर की गई है, जो कि रमेश हांसदा बनाम झारखंड सरकार की तरफ से ये केस सुनवाई चल रही है। उसके बाद देखिए कोर्ट ने जो पिछली सुनवाई में क्या बताया था कि कोर्ट ने जताई थी नाराजगी। इससे पहले मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने सरकार की ओर से किए गए नियमावली संशोधन को असंवैधानिक बताया था। कोर्ट ने महाधिवक्ता से कहा था कि किन मामलों में संशोधन किया गया है, ऐसा निर्णय लिया गया है तो इससे संबंधित संचिका कोर्ट में पेश की जाए। और इसी को लेकर राज्य सरकार और JSSC की तरफ से समय की मांग किया गया था, जिसके बाद समय को लेकर फिर बाद में राज्य सरकार और JSSC की तरफ से मूल संचिका जो है वो जमा कर दी गई है। लेकिन कल क्या कुछ हुआ है तो यहाँ पे देखिए कि JSSC संशोधित नियमावली के खिलाफ दायर याचिका में सुनवाई टाल दी गई है, यानी एक बार फिर से सुनवाई टाल दी गई है, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि अभी झारखंड हाईकोर्ट में उन सभी मामलों को अभी सुनवाई चल रही है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इस मामले को अभी तक जो अपडेट आ रही है कि इसकी जो याचिका जो सुनवाई होनी थी वो टाल दी गई है। तो मामले में गुरुवार को सुनवाई होनी थी। झारखंड हाईकोर्ट में सिर्फ महत्वपूर्ण मामलों की सुनवाई हो रही है। ऐसे में JSSC संशोधित नियमावली में सुनवाई टाल दी गई है। अधिवक्ता अपराजिता भारद्वाज ने बताया कि मामले की अगली तारीख फिलहाल तय नहीं है। कोर्ट सामान्य होने पर मामले की अगली तारीख तय की जाएगी। तो ये है अपडेट कि झारखंड हाईकोर्ट में कल सुनवाई नहीं हो पाई है, तो अगली सुनवाई के लिए डेट भी निर्धारित नहीं है। तो जो भी अपडेट आएगा आप लोग अपडेट कर देंगे। चैनल पर बने रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।